तो गाइस आज होने जा रहा है कंपैरिजन जिसका आपको बहुत दिनों से इंतजार था k17 Pro और k17 के बीच में बहुत ज़बरदस्त डिफरेंसेस मिलने वाले हैं। तो चलो So what's up guys welcome back to our YouTube channel जहां हम अनबॉक्सिंग करते हैं आपके फेवरेट गैजेट्स की। और गाइस आज है कंपैरिजन k17 Pro और k17 का। जी हाँ गाइस एक अपना है थोड़ा पुराना मॉडल, एक मॉडल पुराना है और एक मॉडल नया है। अभी लेटेस्ट मॉडल k17 Pro है, आप लोगों को पता है, बहुत लोगों ने यूज़ भी करी है, बहुत लोगों ने रिव्यूज़ भी देखे, सबको पता है कितनी ज़बरदस्त वॉच है ये, और k17 के बारे में सबको पता ही है। तो चलो आपको कोई भी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सबसे पहले आपको दिखाता हूँ बॉक्स का ओवरव्यू। तो ठीक है, इस पहले मैं आपको दिखाता हूँ k17 का ओवरव्यू। यहाँ पे लिखा है वायरलेस चार्जिंग और है अपना 1.91 mm डिस्प्ले। यहाँ पे k17 Pro black colour की डॉट, इसका आपको मतलब पता ही है, क्लिप ब्लैक कलर की वॉच है अंदर। तीन वॉचेज हैं यहाँ पे, यहाँ पे प्लेन है इस तरफ, यहाँ पे प्लेन है। दोनों ही वॉचेज में गाइस बिल्कुल आपको ओरिजिनल सीरीज जैसी फीलिंग मिलेगी, क्योंकि ओरिजिनल सीरीज जैसी पैकिंग है इसकी। बैक साइड में आप देखेंगे कि क्या क्या चीज़ें इंक्लूड है, ये आप देख सकते हैं। सीरीज सिक्स, सीरीज सेवन है, sorry series seven space aluminium case, 45 mm watch, ये भी 45 mm वॉच है, दोनों ही वॉचेस 45 mm है। वॉच के अंदर क्या क्या चीज़ें इंक्लूड हैं ये आप देख सकते हैं। बाकी इसकी मैं आपको दिखाता हूँ बाहर की पैकिंग, अंदर की पैकिंग, ये देख सकते हैं आप स्ट्रैप और ये बाकी सब ये देख सकते हैं। इसको यहाँ रखते हैं, ये अपनी वॉच आ गई है। गाइस मैं सबसे बड़ा डिफरेंस आपको बताना भूल गया हूँ, ये देखिए आप बॉक्स का साइज़ देखिए, ये आप देख सकते हैं। मैं इसको ऐसे ही रख देता हूँ, अभी इसको थोड़ा सा ऐसे रखते हैं, पहले मैं आपको ये दिखाता हूँ। साइज़ आप देख सकते हैं गाइस, साइज़ अपना k17 Pro का काफ़ी ही बड़ा है। देखिए गाइस कितना बड़ा साइज़ है, बॉक्स का साइज़ काफ़ी बड़ा है, ये एक डिफरेंस है। अब चलो आगे आगे धीरे धीरे हमें और डिफरेंसेस पता चलेंगे। चलो ठीक है, अब मैं आपको दिखाता हूँ ये वॉच। देखिए गाइस ये ऐसे है और यहाँ पे वॉच बनी हुई है और अंदर की तरफ इस तरफ वही जो बाहर लेवल में था वही है, वॉच के अंदर क्या क्या चीज़ें इंक्लूड हैं ये आप देख सकते हैं। और इस तरफ देखेंगे तो प्लेन है, यहाँ पे देखते हैं क्या लिखा हुआ है, मैं थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। Series seven space aluminium case 45 mm, ये जो बैक पीछे लिखा हुआ था आउटर लेयर में वही है यहाँ पे भी। तो चलिए इसके अंदर मिलेंगी आपको स्ट्रैप, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या क्या है ये आप देख लीजिए एक बार। ये ऐसे करके है गाइस, देख सकते हैं काफ़ी बड़ा बॉक्स है, काफ़ी बड़ी पैकिंग है। तो इसको चलो यहाँ रख देते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ k17 का ओवरव्यू। तो ये आप लोगों को पता ही है, ज़बरदस्त वॉच है, के सीरीज़ तो धमाकेदार वॉच है, आपको पता ही है के सीरीज़ बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। वायरलेस चार्जिंग का डॉक बना हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं दो वॉचेस बनी हुई हैं। तो मैं आपको k17 Pro की आउट लेयर दिखाता हूँ, बाहर की लेयर जो होती है, ये देखिए जो वायरलेस चार्जिंग है, यहाँ पे ऐसे कुछ लिखा नहीं हुआ। ये आप डिफरेंसेस देख सकते हैं गाइस, प्रिंटिंग का डिफरेंस देखिए, k17 Pro बड़ा बड़ा लिखा है, पर यहाँ पे कोई k17 चीज़ नहीं है, वायरलेस चार्जिंग भी नहीं है, डॉक दोनों में बना हुआ है, पर जो डॉक की प्रिंटिंग है गाइस वो थोड़ी सी अलग है। तीन वॉचेस k17 Pro में बनी हुई है, ऊपर इसमें दो ही वॉच बनी हुई है।
और बैक साइड में ये आप देख सकते हैं, बैक साइड में जो है गाइस वो सेम है, थोड़ा थोड़ा जैसे वॉच में चीज़ें क्या क्या इंक्लूड है, बट बारकोड नहीं है। K17 Pro में नहीं है बारकोड। ये देखिए मेड इन चाइना और ये सब चीज़ें हैं। Series six space aluminium watch बनी हुई है K17 में, यहाँ पे ऐसे नहीं बनी हुई, थोड़ा जूम करके आप दिखाया तो आई ओ एस एंड्रॉइड दोनों ही ही सपोर्ट है इस वॉच में, दोनों ही वॉचेस में सपोर्ट है एंड्रॉइड और आईओएस का। ये आप देख सकते हैं गाइस। तो ये सारी चीज़ें के डिफरेंस है। यहाँ पे देखिए कलर स्मार्ट वॉच है, इस तरफ देखेंगे तो इस तरफ कुछ भी नहीं है, दोनों साइड कुछ भी नहीं है, तो इसमें एक तरफ कुछ भी नहीं है, ये प्रिंटिंग का डिफरेंस है। मैं इस बॉक्स को साइड में रख देता हूँ और मैं आपको दिखाता हूँ अपनी K17। ये देखिए गाइस, ये बस इसका यही है, ऐसे पैकिंग है इसकी। इसमें शुरू में ही आपको दो चीज़ें अलग अलग मिल जाएंगी और मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इसकी जो आउटर लेयर है इसमें इतना कुछ खास है नहीं। तो चलिए मैं इसकी इसको बॉक्स को ऐसे रखते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ, जिससे आपको डिफरेंस करने में आसानी हो। तो मैं बॉक्स को यहीं रख दूंगा, अभी फ़िलहाल के लिए यहाँ रखते हैं। तो गाइस ठीक है, ये चीज़ें ऐसी हैं, स्ट्रैप और वॉच का बॉक्स आपको अलग अलग मिलेगा। ओरिजिनल एप्पल जैसा है, ओरिजिनल एप्पल सीरीज़ जैसा है, इसमें आपको एक में ही सब कुछ मिलेगा K17 में, बट जो आउटर लेयर है ये दोनों में ही आपको सेम मिलेगी। तो देखिएगा इस पैकिंग में ये डिफरेंस है, पैकिंग में ये डिफरेंस है, जो K17 Pro है उसका जो बॉक्स है वो बड़ा है और K17 का बॉक्स छोटा है। दूसरा डिफरेंस ये है, इसमें आपको स्ट्रैप और वॉच अलग अलग बॉक्सेस में मिलेंगी K17 Pro में, K17 में ऐसा कुछ भी नहीं है। अब चलो अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। तो ठीक है, इस पहले मैं आपको K17 की अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ। ये देखिए आप, ये निकली वॉच और ये अपना यहाँ है। तो मैं सोच रहा हूँ इसको साइड में रख देते हैं, आपको छोटे बड़े से पता लग ही गया होगा कि K17 का बॉक्स जो है वो छोटा है एज कंपेयर टू K17 Pro। तो ये हमारी वॉच है, ये आप देख सकते हैं, मस्त सी वॉच है हमारी। ये इसके अंदर मिलेगी आपको स्ट्रैप बस, बट इसमें अलग से ही पैकिंग है तो आपको अलग से स्ट्रैप मिलेगी इसमें। बाकी देखिए बॉक्स खाली है पूरा, इसको यहाँ रख देते हैं। और ये आगे अपनी वायरलेस चार्जिंग यहाँ रख देते हैं, पूरा बॉक्स खाली है, बस इसमें यही है। अब आ जाते हैं अपनी K17 Pro में। ये निकली हमारी स्ट्रैप, ये आप देख सकते हैं, ये बॉक्स खाली स्ट्रैप के लिए, इसमें स्ट्रैप ही आएगी। ये देखिए कभी कभार वायरलेस चार्जर भी आ जाता है। तो ठीक है, मैंने आपको ये दिखा दिया। अब मैं आपको वॉच दिखाता हूँ अंदर से। तो ये देखिए वॉच, ये देखिए बॉक्स कुछ ऐसा है। मैं इसको यहाँ रख देता हूँ, बॉक्स बड़ा है, आपको पता लग जाएगी। स्ट्रैप यहाँ रख दी। ये आ गई है अपनी प्यारी सी वॉच, ये आप देख सकते हैं। और ये है मैनुअल, जिसकी कोई ज़रूरत नहीं है। गाइस इंडिविजुअल वीडियो बना रखी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके देख सकते हैं, वहाँ पे अच्छे से बता रखा है। ये आ गई है अपनी वायरलेस चार्जर, ये देखिए गाइस वायरलेस चार्जर है, इसको यहाँ रख देते हैं, ख़त्म, कुछ भी नहीं है। तो सिमिलैरिटी सीरीज सेम है और डिफरेंस पैकिंग का ही है अभी तक। अब वॉच ऑन नहीं करी है, देखते हैं दोनों में ही एप्पल लोगो है। पहले आपको वॉच का ओवरलुक दिखाता हूँ। तो पहले आपको K17 का दिखाता हूँ ओवरलुक। ये हमने यहाँ से हटाया, अब ये हटाया, आप देख सकते हैं ये वॉच ऐसी है। यहाँ पे है crown working, mic, dual button जो कि वर्क करता है, एप्पल लोगो है। डिस्प्ले देखिएगा इसकी कितनी ज़बरदस्त है, स्पीकर है, पीछे की प्रिंटिंग आप देख सकते हैं, series seven space aluminium case, ये आप देख सकते हैं। और मैंने ये दिखा दिया। अब आपको K17 Pro दिखाता हूँ। तो K17 Pro की पैकिंग हटा देते हैं, ये हमने हटा दी है। तो सबसे पहले बैक साइड की मैं सोच रहा हूँ पैकिंग हटा ही देता हूँ, जिससे आपको प्रिंटिंग में आसानी हो, प्रिंटिंग देखने में। तो एक सेकेंड, ये देखिए मैंने हटा दिया है। और मैं आपको सबसे पहले प्रिंटिंग दिखाता हूँ। ये देखिए series seven space aluminium case, same तरह की प्रिंटिंग है दोनों में ही। यहाँ पे देखेंगे अपना क्राउन है, ये देखिए क्राउन, अपना माइक और ड्यूल बटन। इधर देखेंगे हमारी वॉच की डिस्प्ले, काफ़ी ज़बरदस्त डिस्प्ले है। और ये अपना है वॉच का स्पीकर। तो ठीक है, इस पहले मैं आपको वॉच का दिखाता हूँ लुक। देखिए लुक में गाइस थोड़ा सा डिफरेंस है, ये आप देख सकते हैं। एक सेकंड मैं आपको अच्छे से दिखाता हूँ थोड़े पास लाके। तो ठीक है गाइस, पहले मैं आपको दोनों की ऐसे करके दिखाता हूँ, ये आप देख सकते हैं। देखिए गाइस K17 Pro थोड़ी सी पतली है, आप देख सकते हैं ये पतली है, स्लिम है, और K17 थोड़ी सी मोटी है। आप इसका बटन देख सकते हैं, छोटा बटन है ड्यूल बटन, इसका बटन बड़ा है। मैं थोड़ा सा इधर करके दिखाता हूँ, फोकस में प्रॉब्लम हो रही है गाइस, थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिएगा। क्राउन वर्किंग अपना K17 का बड़ा है, इसका छोटा है। इसकी हर एक चीज़ जो है वो स्लिम है, छोटी है और प्रॉपर लुक है, बढ़िया लुक है, दोनों का ही लुक ज़बरदस्त है। और डिस्प्ले में आ जाता है तो देखिए डिस्प्ले दोनों की ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम है, कोई इतना खास डिज़ाइन में फ़र्क नहीं है। K17 का थोड़ी सी बड़ी डिस्प्ले है, ये आप देख सकते हैं। ये देखिए गाइस थोड़ी सी बड़ी डिस्प्ले K17 की, मैं आपको ऐसे करके दिखाता हूँ जिससे आपको देखने में आसानी हो। थोड़ा सा मैं ट्राई करता हूँ कि आपको समझ आए। तो ये जैसे कि आप देख सकते हैं, ये देखिए आप, मैं थोड़ा सा पास ले आता हूँ, एक सेकेंड गाइस। ये देखिए आप डिस्प्ले को ऐसे करके देख सकते हैं। थोड़ी सी गाइस हल्का सा फ़र्क है, वो आपको पता नहीं चल रहा होगा अभी, पर थोड़ा सा फ़र्क है, बिल्कुल ज़रा सा, वो आपको इतना खास पता ही नहीं चलेगा। बाकी आप देख सकते हैं जो स्पीकर है वो गाइस सेम है, डिज़ाइन सेम है, बस जो वॉच की जो वृत्त है वो थोड़ा सा फ़र्क है, K17 Pro की थोड़ी सी वृत्त कम है। तो ठीक है, इसमें मैंने आपको दोनों दिखा दिए हैं। अब मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ और इनका यूआई दिखाता हूँ। तो पहले आपको K17 का दिखाता हूँ, नीचे वाला बटन प्रेस किया, थोड़ा सा वेट करते हैं, ये आ गया अपना एप्पल लोगो K17 का। अब ये ऑन हो रही है और ये आ गई अपनी K17, और इसको यहाँ रखते हैं। अब K17 Pro को ऑन करते हैं, ये आ गया अपना K17 Pro का एप्पल लोगो। तो गाइज एक डिफरेंस आपको पता लगा, उसमें साउंड अलग है दोनों में ऑन करने पे, ये डिफरेंस है। बाकी देखते हैं डिस्प्ले देखिए गाइस, अब आपको थोड़ा सा समझ आएगा, क्योंकि अब मैंने वॉच ऑन कर दी तो आपको डिस्प्ले का साइज समझ आया। K17 Pro का थोड़ा सा डिस्प्ले बड़ा है, देखिए अब आपको आसानी हो रही होगी। मुझे पहले ही ऑन करके आपको दिखाना चाहिए था। देखिए अब पर आप देख लीजिएगा इस थोड़ा सा डिस्प्ले का साइज जो है K17 Pro का बड़ा है, K17 Pro का डिस्प्ले का साइज थोड़ा सा बड़ा है, आप देख सकते हैं। अब चलिए यूआई देखते हैं, K17 का देखते हैं। डाउन साइड से क्या होता है, डाउन साइड से आता है टॉगल बार, जिसमें बैटरी इंडिकेटर और अपना देखेंगे मेन्यू स्टाइल। हमें मिलते हैं चार तरह के मेन्यू स्टाइल, ये आप देख सकते हैं चार तरह के मेन्यू स्टाइल है। अप साइड से हम करेंगे तो टॉगल बार आएगा, डाउन साइड से कनेक्ट करने का आएगा, लेफ्ट साइड से अपना आएगा वो sport activity features, right side से अपना आएगा मेन्यू में एक्सेस कर सकते हैं। स्क्रीन पे टैप, स्क्रीन पे टैप से कुछ नहीं होता, डबल टैप, डबल टैप से reset application, tap and hold, watch face change. ठीक है, मैंने आपको ये सब दिखा दिया। अब बटन से देखते हैं, अब बटन से मेन्यू में एक्सेस कर सकते हैं, डाउन बटन से ऑन ऑफ होगी वॉच। अब चलिए इसमें आते हैं, इसमें मैं आपको दिखाता हूँ।
डाउन साइड से आप करेंगे वॉच कनेक्ट होगी, उसमें डाउन साइड से टॉगल बार आ रहा था। अप साइड से करेंगे तो टॉगल बार आएगा, इसमें भी बैटरी इंडिकेटर है, परसेंटेज नहीं है। लुक में देखिएगा इस कितना फ़र्क है, काफ़ी अच्छा लुक है k17pro का। ये देखिए डाउन साइड से हमने करा तो इसमें ये आ रहा है, बट इसमें अप साइड से टॉगल बार आएगा, ये आप देख सकते हैं। और देखिए टॉगल बार का डिफरेंस देखिए, स्क्रीन का डिफरेंस भी आपको पता चल गया होगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसमें मेन्यू स्टाइल, कितने मेन्यू स्टाइल है ये आप देख सकते हैं। इसमें आपको मिलेंगे पाँच तरीके के मेन्यू स्टाइल, इसमें भी है थोड़े से मेन्यू स्टाइल्स का फ़र्क है, आप देख सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, चलिए वो बाद में दिखाऊंगा। आप लेफ्ट साइड से देखिए, यहाँ से आप कर सकते हैं वॉच फेसेस चेंज। उसमें जो है वॉच फेस चेंज हुआ था राइट साइड से, मैं आपको दिखाया था, उसमें शायद वॉच फेस चेंज नहीं हो रहा था, ये देखते हैं। नहीं, इसमें स्पोर्ट एक्टिविटी फीचर आ रहा था, बट इसमें आप लेफ्ट साइड से वॉच फेस चेंज कर सकते हैं, राइट साइड से भी वॉच फेस कर सकते हैं। टैप से कुछ नहीं होता, tap and hold, tap and hold से ही वॉच फेस चेंज, और डबल टैप, डबल टैप, एक सेकेंड, ये हटाते हैं, इसको हटा देते हैं और अपना जो है वॉच फेस चेंज करते हैं। एक सेकेंड गाइस, क्राउन वर्किंग मैं आपको दिखाता हूँ गाइस, क्राउन वर्किंग भी देख लीजिए, डबल ज़बरदस्त स्मूथ है। और डबल टैप करते हैं, डबल टैप से गाइस देखिए इसमें भी रिसेंट एप्लीकेशन वाला फीचर आता है। चलो मैं आपको आगे का यूआई दिखाता हूँ। डाउन, डाउन साइड से आप करेंगे तो देखिए डाउन साइड से मैंने आपको दिखा दिया टॉगल बार है, अप साइड से आपको दिखा दिया है ये भी कि अपना वो आता है कनेक्ट करने का। अब इसको हटाते हैं, राइट साइड से हम देखते हैं, राइट साइड से आपको ये सब मिलेगा। और एक चीज़ और दिखाता हूँ आपको राइट साइड से, जैसे देखिए राइट साइड से अपना शायद यही आ रहा है, अपना जो इसको कहते हैं, ये देखिए राइट साइड से आपने स्पोर्ट एक्टिविटी फीचर होगा, वो इससे मेन्यू स्टाइल नहीं चेंज होगा। तो ठीक है, मैंने आपको यूआई दिखा दिया। अब मैं आपको बटन्स के फंक्शन दिखा दूँ। जो अप साइड वाला बटन है उससे आप कर सकते हैं मेन्यू मैक्सिस, और जो डाउन साइड वाला बटन है उसको भी देख लेते हैं, उससे होता है वॉच ऑन ऑफ। और अपना देखते हैं डबल टैप से ऐसे ऐसे प्रेस करेंगे तो मेन्यू स्टाइल चेंज होते हैं कि नहीं होते, एक बार और देखते हैं, नहीं होते हैं इसमें ऐसे चेंज। एक बार और ट्राई करते हैं अच्छे से, नहीं हो रहा है गाइस, ये इसमें नहीं हो रहा, बट ये k17 में होता है। देखते हैं, अभी हम आते हैं अपने मेन्यू में और देखिए, ये देखिए गाइस इसमें चेंज हो रहा है, आप देख सकते हैं। तो k17 में ये फीचर है, बट k17pro में नहीं है। बाकी गाइस मैं आपको एप्लीकेशंस एक बार दिखा देता हूँ, ये आप देख सकते हैं इसकी एप्लीकेशंस। इधर आपको दिखाता हूँ, यहाँ से होता है इसका एप्लीकेशंस का, ये आप देख सकते हैं। पहले मैं आपको वो दिखाता हूँ सेटिंग्स में अबाउट सेक्शन, सेटिंग्स में अबाउट सेक्शन देखिए, यहाँ पे अबाउट पे क्लिक करा, ये देखिएगा इसका ये ऐसा अबाउट सेक्शन है, आप देख सकते हैं। और मैं k17pro का अबाउट सेक्शन दिखाता हूँ, तो k17pro का अबाउट सेक्शन है अपना, एक सेकेंड मैं आपको सेटिंग्स जो है यहाँ से खोल के दिखाता हूँ। एक सेकेंड गाइस, आप दो सेकेंड रुकिए, ये रहा अपना यहाँ से, और ये अबाउट सेक्शन ये आप देख सकते हैं, इसका अबाउट सेक्शन ऐसा है। मैं दोनों को दिखाता हूँ एक साथ रख के, आप कंपेयर कर लीजिएगा अपने हिसाब से। एक सेकेंड, ये देखिए गाइस, मैं अभी लाता हूँ, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड। ये देखिए गाइस, अब इसका हट गया, एक सेकेंड रुकिए, दोबारा ला देते हैं। बस आपका थोड़ा सा देखिए, थोड़ा सा आपका टाइम लग गया। ये देखिए गाइस, आप देख सकते हैं। मैं चाहता हूँ गाइस आप ये वॉच और अच्छे से देखिए, क्योंकि k17 जो है वो काफ़ी ही बढ़िया वॉच है। आप देख सकते हैं थोड़े बहुत फॉन्ट्स का फ़र्क है और थोड़ी बहुत चीज़ों का फ़र्क है। तो मैंने आपको इसमें सब कुछ दिखा दिया, मैंने आपको इसमें एप्लीकेशंस दिखा दी हैं और इसका जो मेन्यू स्टाइल है वो भी दिखा दिया है। ये देखिए, इसमें आपको इतने तरीके के मेन्यू स्टाइल मिलेंगे। एट ऐप्स करके देखते हैं तो एट ऐप्स इसकी है कुछ इस तरीके से देखी गई। इसमें काफ़ी यूनिक तरीके के मेन्यू स्टाइल है, इंडिविजुअल वीडियो में अच्छे से बता रखा है, आप देख सकते हैं। k17pro में जो फीचर्स है काफ़ी यूनिक है। अब चलिए, मैंने आपको इसमें सब कुछ बता दिया है। अगर आपको इसके बारे में और डीप में देखना है तो आप इंडिविजुअल वीडियो देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में। आप आ जाते हैं कंक्लूजन पे फटाफट। तो ठीक है, जैसे कि आपने देखा कि k17 और k17pro में क्या क्या डिफरेंसेस हैं, फिर भी मैं आपको एक बार समराइज करके बताया था जिससे आपको आसानी हो। डिस्प्ले और बॉक्स k17pro का बड़ा है, k17pro लेटेस्ट है और k17pro में फीचर्स आपसे ज़्यादा मिलेंगे, आइकन्स के लुक ज़्यादा है और टच k17pro का थोड़ा सा अच्छा है, थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं क्योंकि क्वालिटी में थोड़ा फ़र्क आएगा। प्राइस ज़्यादा है k17pro का तो क्वालिटी ऑब्वियसली बात है आपको अच्छी मिलेगी। डिस्प्ले का साइज़ मैंने आप लोगों को बता दिया, टच दोनों का बराबर है, ऐसा नहीं है क्राउन वर्किंग भी दोनों का बराबर है, दोनों ही वॉचेस अपने आप में ही बढ़िया है। बस थोड़े से फीचर्स के तरह के बढ़ा दिए, जैसे कि डिस्प्ले, मेन्यू स्टाइल बढ़ा दिया और थोड़ा सा टच, बाकी सब चीज़ें इसकी अच्छी कर दी हैं। बाकी गाइस वायरलेस चार्जिंग दोनों में सेम टाइम लेता है, इतना कोई खास डिफरेंस नहीं है। डिफरेंस जो है वो है साइज़ का, बॉक्स की पैकिंग का डिफरेंस है, प्रिंटिंग का डिफरेंस है और थोड़ी सी क्वालिटी का डिफरेंस है। k17 की क्वालिटी बहुत बढ़िया है, थोड़ा सा उसको और अपग्रेड करके k17pro में डाल दिया है। तो आपको एक सुपर स्मूथ वॉच चाहिए तो आप k17pro ले सकते हैं। सुपर स्मूथ तो k17 भी है, बट थोड़ी सी अपग्रेडेड है, इसमें थोड़ी अच्छी फीलिंग मिलेगी आपको, तो आप k17pro भी ले सकते हैं। बाकी गाइस मैंने आपको सब कुछ डिटेल में बता दिया है और आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके बताइए। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.